आज ही करें हैं CSS और आज हमारे CSS की class 2 है तो जिसे हमने last lecture में देखा था कि यह CSS क्या है CSS means case-cadding style sheet जो के एक language है लेकिन जो इस्तबाल होती है theme या style design करने के लिए वेb page का तो CSS के जो quotes होते हैं basically जो apply होते हैं किस पर apply होते हैं यानिके HTML elements के पर यानिके all text are HTML elements मतलब HTML के elements से मतलब वही है कि जो भी HTML के elements हैं यानिके ये bold, h1, ul ये सब HTML के elements हैं जो less than greater than में लिखे जाते हैं इन्ही को redefine करने के लिए CSS का code किया जाता है यानिके इनकी functionality को raise करने के लिए इनको बजीद, width, height और मजीद चीजों को discuss करने के लिए तो CSS तीन तरीके सा हम apply कर सकते हैं कल हमने इसका method 1 जिसका नाम था inline method दूसरा method है internal method और तीसरा method है इसका external method CSS के code में शामिल है इसकी properties जैसे एक property है width फिर इसके बीच में separator आएगा फिर उसकी value pass करेंगे जो भी हम रखना चाहते हैं और last में statement terminator आएगा इस तरह से एक आप होता है तो आज हमारी class हुए इसके देर हम बनाएंगे एक web page का layout मतलब sections बनाएंगे उसके layout के उपर header section, navigation section, content area और footer section किस तरह से बनाएंगे उसके देखेंगे और अभी हम उसमें वही method यूज करेंगे जिसका नाम है inline method तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक new page ले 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 और save कर देते हैं class02 web layout तो यहां में हमें लिखा class02 और इसका नाम बंदिया हमने web layout. तो यह हम इसको browser पर देखते हैं कैसे नजर आएगा तो यहां से write किया file and explorer किया और यहां से write button बटन दबाया और यहां से open explode में और इसको browser पर खोल के देख लिया इसको यहां से अलग कर लिया है यहां से minimize कर दिया और यह हमें नजर आ रहा है अब यह तो वैसे normally web page आप इसके section मनाएं कि इसका header section हो एक इसका navigation का बाहर को एक इसका content यहां पर निशर आएंगे और नीचे footer का section हो तो यह कैसे standard define हम कर सकते हैं तो यह करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे यहां से अपना VA set को लेंगे और यह page पर आ गया है सबसे पहले हम यहां पर कुछ elements यूज़ करेंगे जो इस काम के लिज़ होंगे वो सारे block level element है जैसे के header बनाना है तो header का element हम यूज़ कर रहे हैं चीक है इसमें header आएगा और उसके बाद हमने आगे इसके लीचे navigation बनाना है तो navigation का element यूज़ कर लें हम यह भी block level element है जो div की जगा पे हम इस्तमाल कर रहे हैं उसके बाद इसके अंदर content area आएगा तो उसके लिए हम site को इस्तमाल कर रहे हैं और फिर इसके बाद हम इसका footer define करते हैं यानि कि एक normal basic स header होता है एक navigation होता है एक site होता है यहाँ पे content नजर आएंगे और footer section होता है आप basically देखा जाए तो HTML में तो यहाँ पे कुछ भी नजर आने वाला नहीं ही क्योंकि हमने यह तो element लिखती है और वो section बन गया हम तो दिखी है को अब हम इसकी CSS करेंगे तो inline method में क्या होता है क कि हर element के साथ आप उसका code लिखेंगे और लिखने के बाद आप support के double quote लगाएंगे और इसकी जो properties है इसके अंदर लिखेंगे तो अगर जगा कम पढ़ती है तो मैंने बताया कि आप inter कर दें नीचे कर दें तो यह double quote यहाँ से start हुआ है double quote यहाँ पे over हो रहा है अब जो भी ABC का पर्क बड़ेगा तो चोटी ABC में ही जादतर इसकी properties है उनको चोटी ABC में लिखना है फिर उसके अंदर column लगाया उसका separator आगिया तो अब इसका color क्या होगा यह header section का color हमने सब उस orange रख दिया तो यहाँ safe किया control S से और यहाँ पे आगे refresh किया तो यहाँ भी कुछ नजर पिक्जल की height को define कर दिया PX4 pixel आपने लिखना है और statement terminal लगाना तो यह देखें header section आपकी एक create हो गया जिसके height 400 pixel है और width कितनी है width by default जैसे इसकी जितनी page की width होती होती है लेकिन हम फिर भी width की property को use करके इसको 100% का sign लगाएंगे 100% का मतलब यह है कि जितनी बड़ी screen पे खुले सब पर यह पूरा ही फेल जाएगा ठीक है उसके बाद हम इसको कम भी करना सीखेंगे तो यह देखें हमारे पास इस तरह से आ गया उसके बा अब हम क्या करें बार बार पूर लिखें वो भी ठीक है वन्ना हम क्या करते हैं यहां से copy किया यहां पर पैस्ट कर दिया यहां से copy किया यहां पर पैस्ट कर दिया यहां से copy किया यहां पर पैस्ट कर दिया ठीक है यह चीज इस तरह से नजर आ रही है अब उसको क्या करेंगे यहां पर क्लिक करके यहां पर क्लिक करेंगे color पर यहां पर color आप यहां से कोई और color ले ले यह इसका shortcut है अगर यह काम से हमने color दे दिया safe किया, refresh किया तो यह देखें, यह आपके सारे तक्रीबन एक ही विड़ते होगा अब इनकी height को हम कम करेंगे विड़तों हमें सही ही रखनी है तो यहाँ पर height हमने इसकी कम करके कर दी navigation की 50 pixel यहाँ पर aside की height हमने बढ़ा के कर दी supposed to be 800 pixel और यहाँ पर footer की height हमने कम करके कर दी supposed to be 30 pixel तो यह देखिए, यह आपके सामने design होगा पुरा का पुरा ठीक है, अब हम इसके header के बीश में text लिखना चाहते हैं, जैसे हमने कल लिखा था तो आब हम HTML के अंदर जाएंगे आप देखिए, header का element यहाँ से शुरू है और यहाँ पर end है यह इसका style का attribute का space रखा था यहाँ पर लिखते हैं, supposed to be क्या लिखा था हमने, बिसाल के तोर पे हमने यहाँ पर एक लिया h1 लिया, और h1 के अंदर हम लिख रहे हैं for example hello.com ठीक है, hello.com यह hello.com ले लिए हमने, तो यह देखें header section में लिखा वा गया, अब इसकी style करेंगे और इसको थोड़ा सा center में लागे set करेंगे, enter करेंगे, तो यहाँ पर enter किया हमने, अब यहाँ पर इसकी property को define करेंगे, क्या हो कौन कौन सी properties हम से यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अगर मैं इसको center में देखना चाहता हूँ, तो text-align की property लेगे, यहाँ पर directly मैं center की value pass करूँगा, तो यह देखें center में आ जाएगा, ठीक है, अब इसका font है, वो छोटा है, तो font size की property को में use करूँगा, और इसका 36 pixel का मैं font का size यहाँ पर define करता हूँ, तो यह तना बड़ा हो जाएगा, और यह थोड़ा और बड़ा दिखा रहा है, तो 76 pixel का एक में इसको देता हूँ, तो यह देखें, इतना यहाँ पर use करूँगा, और यहाँ पर यह color पर सही रहेगा, तो save करके refresh करूँगा, तो देखें, color भी skip पर apply हो जाएगा, और अगर और कोई color देना है, तो यहाँ पर रखें, थोड़ी दिर अपना arrow, यहाँ से वो color आप खुद बना ले, और फिस पर click कर दे, save कर दे, और यहाँ से refresh कर दे, तो इस तरह से वो बन जागा, लेकिन यह color कुछ खास नहीं है, यह color देखें नहीं, ठीक है, ऐसे अपनी मरसी के color बनाएंगे, यह खुदी color codes खुदी बनाएंगे, अच्छा, उसके बाद अब इसमें एक और प्रापर्टी, जिसका नहाँ है, लेटर spacing, तो लेटर spacing property जैसी आप यूज करेंगे, तो आप बता दे, कितना लेटर के दर्म्यान में game देना, 10 pixel का, तो हर लेटर के दर्म्यान में 10 pixel का game भी आ जाएगा, और फिर हम ने कल सीखी थी, एक font-family की property तो आप यूज करेंगे, तो आप देखेंगे कि उसके अंदर जो fonts का यह family है, जो आप यूज करना चाहरे हैं, वो आप इसमें easily use कर सकेंगे, और वो इस पर apply हो जाएगी, जैसे, यह रही है, तो अब आपने देखा कि किस तरीके से हमने एक अपने title को यहाँ पर अच्छे तरीके से बना लिए header के अपर, और यह हमें इस तरह से नजर आ रहा है, similarly, अब आप इसके अंदर footer को भी बना सकते हैं, और दी footer के अंदर हम यहां के style में, background में, यहां पर कुछ tax लिख रहे हैं, जैसे copyright या all rights reserved 2024 registered, यह हमने लिख दिया refresh किया, तो यह देखें, taxes पर आगया, अब इसको भी मज़िद डिफाइन करने के लिए, आपने यही पर ही करना है, font के color को change करने के लिए color property के इस्तमाल करना है, य जगा के देखें, तो यह देखें, इसके pre-apply हो गया, इसकी text alignment को change करना है, तो text-align property को use करें, और इसको right side के set कर दें, और यहां पर देखें, यह दर नदर आएगा, इसके इलाबा इसको अगर font की weight को थोड़ा define करना है, font-weight को use कर ले, तो इसको bolder कर दें, तो यह देखे section बन गया, यहां पर navigation आएंगे, यहां पर जो भी website के content दिखाई देंगे, और यहां पर हम उसको shooter दिखाएंगे, तो यह हमने CSS के जरीए, अपने web layout को create कर लिया, सहीं?